जारकन बिज़ेपे के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने दुमका में एक बार फिर पेट्रोल कांट होने पर हेमन सरकार पर जम कर निशाना साधा है उनोंने कहा कि दुमका में एक बार फिर छात्रा को उसके प्रेमी ने 90 प्रतिशत जला करिया कांट किया है और दरिंदो और विक्रित मानसिक्ता वाले लोगों में ना तो पुलिस का खौफ है और ना ही कानून का डर जिस राज में पिछले 33 मैने से लगबग 5000 बलतकार हुए ह और एक प्रतिशत से भी कम बलतकारियों को सजा मिली है वहीं ऐसे दरिंदो का मनोबल बढ़ेगा उन्होंने सरकार की दोशियों के खिलाफ अविलंब कारवाई करनी की भी मांग की है जारकन सरकार को शर्म आनी चाहिए कि उसके कारकार में बेटियां जिन्दा जलाई जारी है और ये सिलसला थम नहीं रहा है दुमका में बेटी अंकिता को जिन्दा जला कर मार दिया गया था उसी दुमका में एक बार फिर से एक और बेटी को उसके प्रेमी ने जिन्दा जलाकर 90 प्रतिशत तक उसके पूरे शरीर को जुलसा दिया है और वो कहता था कि तुम्हारा भी अंकिता वाला हाल करेंगे तेकि जिस राज में पांच हजार से ज्यादा बेटियों की इज़त लुटी गई हो तीन वर्ष के कारकाल में सरकार के और एक परसंट से भी कम लोगों को फास्ट रैक कोड के जरीए सजा दिलाई गई हो बलातका हो गया है ऐसे वहशी दरिंदों में और ये सीधा सीधी इस सरकार का फेलियर है जारकंड सरकार को शर्म आनी चाहिए कि उसके कारकाल में बेटियां जिन्दा जलाई जा रही है और ये सिलस्रा थम नहीं रहा है दुमका में बेटी अंकिता को जिन्दा जला कर मार दिया गय जारा भी अंकिता वाल करेंगे जिस राज में पांच हजार से ज्यादा बेटियों की इज्जत लुकी गई हो तीन वर्ष के कारकाल में सरकार के और एक परसंट से भी कम लोगों को फास्ट रैक कोड के जरिये सजा दिलाई गई हो बलातकारियों को तो वहां ऐसे अपराध दों में और ये सीधा सीधी इस सरकार का फेलियर है चार धामों में से एक रामेश्वर धाम सहित तिरुपति बाला जी कन्या कुमारी मदुरे मामिनाक्षी देवी और श्री मलिकर जोतरलिंग का जार्खन में सबसे कम दर पर सब परिवार दर्शन लाप का आनुपम अवसर संपर्क करें माकामा ख्याद धार्मिक रेलियात्रा केश्री नर्सिंग होम पहला तरला पिस्कामोर राची चार धामों में से एक रामिश्वर धाम सहित तिरुपति बालाजी, कन्याकुमारी, मदुरै, मामिनाक्षी देवी और श्री मलिकार्जुन जोतरलिंका जार्खन में सबसे कम दर पर सब परिवार दर्शन लाप का आनुपम अवसर संपर्क करें माकामा ख्याद धार्मिक रेलियात्रा केश्री नर्सिंग हों तहला तला तिसका मोड राची